राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र से ही हम।
जशपुर जिले के ग्राम बंदरचुआ स्थित शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में संकुल स्तरीय पालक शिक्षा बैठक का आयोजन किया गया। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। इस दौरान बैठक को संबोधित करते हुए सीएम ने कहा कि प्राचीन काल से हमारे देश में शिक्षा का महत्व रहा है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में नई शिक्षा नीति 2020 इस साल से छत्तीसगढ़ में भी लागू की गई है और यह नई शिक्षा नीति केवल डिग्री देने का काम ही नहीं करेगी, बल्कि डिग्री के साथ संस्कार, रोजगार देने का भी काम करेगी।
मैं सबसे पहले आप सभी का आज के इस मेगा पालक शिक्षक बैठक में बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि यहाँ के स्टाफ को कि वो सब लोग अपने मेहनत से, परिश्रम से इस स्कूल की स्थिति को बहुत अच्छा बनाए हुए हैं, स्टैंडर्ड को बहुत अच्छा बनाए हुए हैं और ये शिक्षकों के मेहनत और परिश्रम के कारण जो आज इस स्कूल की स्थिति है वो संभव हुआ है। और हमारे देश में प्राचीन काल से ही शिक्षा का महत्व रहा है। आप सबको मालूम है कि हमारा ये देश विश्व गुरु कहलाता था। यहाँ पर दुनिया भर के बच्चे पढ़ने आते थे। नालंदा विश्वविद्यालय, तक्षशिला विश्वविद्यालय, ऐसे विश्वविद्यालय प्राचीन काल से यहाँ पर हैं। तो ऐसा हमारे इस देश में शिक्षा का महत्व रहा है। और यहाँ पर हम लोग नई शिक्षा नीति लागू किए हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में नई शिक्षा नीति 2020 लागू किए हैं। मैकाले की जो शिक्षा पद्धति थी, बहुत दिनों तक वो पद्धति चली, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जा रहा है उस शिक्षा नीति में बदलाव की आवश्यकता थी। और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई शिक्षा नीति 2020 लाई है और इसी साल हम लोग छत्तीसगढ़ में भी उसको लागू किए हैं। और इस नई शिक्षा नीति ये खाली डिग्री देने का काम नहीं करेगा, इसमें डिग्री के साथ साथ संस्कार भी होगा, संस्कार के साथ साथ रोजगार भी होगा। आज डिग्री मिल जाएगा लेकिन सबको नौकरी दे पाना संभव है ही नहीं है, काहे कि इतना नौकरी का जगह ही नहीं है कि जितने हमारे बेटा बेटी पढ़ लिख के बाहर होंगे उनको सबको नौकरी मिल जाएगी। लेकिन अगर हम शिक्षा के साथ साथ उनको संस्कार भी देंगे और रोजगार के लिए भी उनको स्किलिंग देंगे उनका कौशल विकास करेंगे, उनको रोजगार की शिक्षा भी देंगे, तो निश्चित रूप से अपनी पढ़ाई पूरा करके वो किसी न किसी उद्योग धंधा रोजगार से वो जुड़ने का काम करेगा। तो ये नई शिक्षा नीति में ये व्यवस्था है। और इस बार पहली बार हम लोग गर्मी में समर कैंप भी किए। पहले प्राइवेट स्कूलों में सब होते थे, सरकारी स्कूलों में इसका प्रावधान नहीं था, लेकिन गर्मी की छुट्टी में समर कैंप भी लगाए, जिसमें मतलब बच्चे एक सप्ताह तक एक साथ रहकर बहुत कुछ सीखे, शिक्षा के साथ साथ अलग तरह का आनंद भी लिए। और उसी तारतम्य में ये पालक शिक्षक ये बैठक, इसका भी आयोजन है। जब से छत्तीसगढ़ की सरकार बनी है तब से आज ऐसा कोई शिक्षण संस्था नहीं है जो छत्तीसगढ़ में नहीं है। आज शिक्षण की सारी संस्थाएं, चाहे वो आईआईटी हो, आईआईएम हो, इंजीनियरिंग, आज मेडिकल कॉलेज जब छत्तीसगढ़ राज्य बना तो सिर्फ दो था, दस के ऊपर में मेडिकल कॉलेज है। तो हर शिक्षण संस्थान को भी यहाँ पर हम लोग छत्तीसगढ़ बनने के बाद यहाँ पर लाए हैं, ताकि हमारे बच्चों को उच्च शिक्षा के लिए कहीं बाहर जाना नहीं पड़े। ये जो पीटीएम में कार्यक्रम हो रहा है पूरे प्रदेश में, और मेरा सौभाग्य है कि मैं बंदरचुआ में आप लोगों के बीच में हूं। आज से ये पीटीएम का कार्यक्रम शुरू हुआ है, तो बहुत सारी मांगे यहाँ के हमारे गणमान्य लोगों के द्वारा आया है। तो उसमें एक तो बंदरचुआ में एक सर्व सुविधायुक्त बस स्टैंड हो, इसकी मैं घोषणा करता हूं। तो मैं भुइहर बस्ती से लेकर सरना पहुंचा पहुंच मार्ग में सड़क और पुल की भी घोषणा करता हूं। और यहाँ का जो छात्रावास है, यहाँ जो सीट है पचास सीट, उसकी कमी महसूस हो रही है, उसकी भी मांग हो रही है, तो मैं ये पचास सीट को सौ सीट करने की घोषणा करता हूं। और यहाँ के हमारे युवाओं का भी बहुत मांग है कि एक उनके लिए मिनी स्टेडियम का निर्माण हो, तो बंदरचुआ में एक मैं एक मिनी स्टेडियम की भी घोषणा करता हूं। आज के इस पीटीएम में मेगा पालक शिक्षक बैठक में आप सभी लोग आए, आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हुए अपनी बात समाप्त करता हूं।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।
से ही हम।